हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Wale में। और आज इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कुछ ऐसे पॉइंट्स जो आपको इनकम टैक्स का रिटर्न फाइलिंग करते वक्त ध्यान में रखने हैं। ध्यान दीजिए, बहुत ही छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं बट बहुत ही Important points हैं, जिससे कि आप ITR filing करते वक्त कोई गलतियां नहीं करेंगे और जो डिफेक्टिव रिटर्न्स के नोटिस आते हैं उसके चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो मेक श्योर कि आप ये वीडियो लास्ट तक देखिए और सारे पॉइंट्स को ध्यान से सुनिए, ताकि आप जब आपके इनकम टैक्स का रिटर्न फाइल करेंगे तो इन पॉइंट्स को ध्यान में रख के फाइल करेंगे, ताकि आपको, अ, कोई भी एरर ना आए इनकम टैक्स रिटर्न फाइलिंग करते वक्त। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है, ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूं तो उसके नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें और आप जो है Taxation से अपडेटेड रह सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, जिसमें से पहला पॉइंट ये है कि जब आप आपका रिटर्न फाइल करें तो आपको जो आईटीआर फॉर्म जो है वो करेक्ट चूज करना है। आपका जो सोर्स ऑफ इनकम है उसके बेसिस पे आपको आपका आईटीआर फॉर्म जो है वो चूज करना है। आप आईटीआर 1, 2, 3 या 4 जो भी आईटीआर फॉर्म आप चूज कर रहे हैं, आप करेक्ट आईटीआर फॉर्म चूज कीजिए। अभी आईटीआर फॉर्म कैसे चूज करना है, कौन से सोर्स के लिए कौन सा आईटीआर फॉर्म लगता है, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूं और यहाँ आई बटन पे मैं लिंक कर दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। सेकेंड पॉइंट ये है कि जब आप आपका बिजनेस डिटेल्स भरते हैं तो आपको आपका करेक्ट बिजनेस हेड सेलेक्ट करना है। जब आप आईटीआर 4 या फिर आईटीआर 3 फाइल करते हैं तो वहां पे ऑप्शन रहता है कि आप आपका बिजनेस हेड सेलेक्ट कीजिए, तो वहां पे आपको करेक्ट बिजनेस हेड सेलेक्ट करना है, क्योंकि अगर करेक्ट बिजनेस हेड आप नहीं सेलेक्ट करेंगे तो जो अदर टैक्स के प्रोविजंस हैं उसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जब आप आपका आईटीआर भरते हैं तो आपका कंप्यूटेशन ऑफ इनकम जो है वो आपके पास बना हुआ ऑलरेडी होना चाहिए, क्योंकि इनकम टैक्स का पोर्टल कभी-कभी रॉन्ग इनकम टैक्स कैलकुलेट कर रहा है या फिर टीडीएस के डिटेल प्रॉपरली नहीं ले रहा है, जिसकी वजह से आप एरर कर सकते हैं आपके ITR filing में। तो मेक श्योर कि आपका जो टाइप ऑफ इनकम है वो आप सेलेक्ट करके रखिए, आपका कंप्यूटेशन रेडी करके रखिए, डिडक्शंस एग्जम्पशन सब कुछ क्लियर करके रखिए, देन आप इनकम टैक्स के पोर्टल पे अपना रिटर्न फाइलिंग करने के लिए आइए। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अगर आप, अ, बिजनेस है या फिर प्रोफेशन है तो उसमें जब आप ITR filing करते हैं तो उसमें नो अकाउंट कैश का ऑप्शन रहता है। तो बेसिकली बहुत लोग ऐसे हैं जो नो अकाउंट कैश सेलेक्ट कर लेते हैं, जबकि नो अकाउंट कैश जो है वो उनके लिए अप्लीकेबल नहीं होता है। तो मेक श्योर कि पहले आप ये देखिए कि जो नो अकाउंट केस है वो आपके लिए अप्लीकेबल है या नहीं। अगर नहीं अप्लीकेबल है तो आप नो अकाउंट केस सेलेक्ट ना करें। नो अकाउंट केस से रिलेटेड एक वीडियो अवेलेबल है मेरे चैनल पे, यहाँ आई बटन पे मैंने लिंक कर दिया है, जिसमें डिटेल में, अ, एक्सप्लेन किया है मैंने कि कौन-कौन से लोग हैं जिनको नो अकाउंट केस अप्लीकेबल है और कौन से ऐसे पर्सन हैं जिनको नो अकाउंट केस अप्लीकेबल नहीं है। तो ये वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल सके और आप उसके बेसिस पे आपका आईटीआर भरें, जिससे कि आपका डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस ना आए।
नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जब आप आपका रिटर्न फाइल करते हैं तो आपका जो बैंक है वो वैलिडेट होना चाहिए। मिनिमम एक बैंक तो वैलिडेट होना ही चाहिए। अगर आप बैंक वैलिडेट नहीं करेंगे तो आपका जो रिटर्न है वो फाइलिंग में आपको एरर आएगा। बट अगर आपका रिफंड केस है तो वैलिडेशन मैंडेटरी है। अगर आप वैलिडेट नहीं करेंगे तो आपका रिफंड अटक सकता है, रिफंड आने में लेट हो सकता है। आपको बैंक जो है वो वैलिडेट करना ही है। नेक्स्ट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है कि जब आप आपका रिटर्न फाइल करते हैं तो मेक श्योर आप जो आपका जो फॉर्म 16 है या फिर फॉर्म 26 एएस है उन दोनों को मैच कर लें। कहीं ऐसा ना हो कि आपके 26 एएस में अदर कुछ अलग ही इनकम दिख रहा है और टीडीएस अलग दिख रहा है, जबकि आपके फॉर्म 16 या फिर फॉर्म 16 ए में अलग टीडीएस या फिर अलग ग्रॉस इनकम शो किया हुआ है। तो मेक श्योर कि आप उस दोनों को मैच कर लें और देखें किसमें रॉन्ग है और किसमें सही है। जिसमें रॉन्ग है मेक श्योर पहले उसको करेक्ट करें, उसके बाद ही आपका आईटीआर जो है वो फाइल करें। अभी 26 एएस और फॉर्म 16 में जो मिसमैच होता है उनके क्या रीजंस होते हैं, उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है, उसका एक डिटेल वीडियो मैंने बनाया हुआ था और यहाँ आई बटन पे लिंक कर दिया है। आप चाहिए तो उसे देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मिसमैच क्यों होता है एंड सेकेंडली उस मिसमैच को हम दूर कैसे करें और आईटीआर में कौन से अमाउंट्स को हमें दिखाना है फॉर्म 16 या फिर 26 एएस। तो मेक श्योर कि आप ये वीडियो देख लें ताकि आपको पता चल सके कि आपको क्या करना है अगर मिसमैच होता है तो। नेक्स्ट, अगर आपके 26 एएस या फिर फॉर्म 16 में मिसमैच है तो डेफिनेटली जब आप टीडीएस क्लेम करेंगे रिफंड, क्योंकि आपको टीडीएस बेसिकली रिफंड क्लेम करना होता है अगर आपका टैक्स लाइबिलिटी कम आता है तो, तो मेक श्योर कि आपके फॉर्म 16 या फिर 26 एएस में जो टीडीएस है वो करेक्ट हो एंड सेकेंडली अगर वो ऑटो पॉपुलेट हो रहा है आपके आईटीआर में तो मेक श्योर कि वो करेक्टली ऑटो पॉपुलेट हो रहा हो। और आप जो है एक बार उसे चेक कीजिए कि आपका जो टीडीएस है वो प्रॉपरली क्लेम वाले अमाउंट में डाला जा रहा है या नहीं डाला जा रहा है। आप उसको प्रॉपरली चेक कीजिए कि ऑटो पॉपुलेट वैसा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, क्योंकि मोस्टली ये वाली गलतियां बहुत लोग कर रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करें तो contact details. Contact details basically update करना क्यों इंपॉर्टेंट होता है, तो बैंक अकाउंट अगर आप प्री वैलिडेट कर रहे हैं तो आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है वो अपडेटेड होना मैंडेटरी है, क्योंकि प्री वैलिडेशन के बहुत सारे एरर्स आ रहे हैं, प्री वैलिडेट नहीं हो रहा है बैंक अकाउंट। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि बैंक अकाउंट जो है वो प्री वैलिडेट नहीं हो रहा है। तो मेक श्योर आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है वो अपडेटेड हो, आपके बैंक में जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है और आपके आईटीआर फॉर्म में जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है आपके प्रोफाइल में वो मैच होना चाहिए। अभी प्री वैलिडेट कैसे करना है उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे कि कैसे प्री वैलिडेट करना है, तो आप वो देख के प्री वैलिडेट जो है वो कर सकते हैं। एंड सेकेंडली कम्युनिकेशन के लिए भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है वो मैंडेटरी होता है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें तो आपका जो एग्जम्प्ट इनकम होता है, मोस्टली जितने भी टैक्स पेयर्स हैं वो इसको इग्नोर कर देते हैं एग्जम्प्ट इनकम को। आपको आपका एग्जम्प्ट इनकम जो है वो आईटीआर में शो करना है, उसको इग्नोर नहीं करना है।
अगर वो आपका एग्जाम्प्ट इनकम आपके बैंक अकाउंट में आया है और वो कुछ बड़ा अमाउंट है तो बाद में जो है असेसमेंट ऑफिसर्स जो होते हैं वो आपके बैंक अकाउंट में बोल सकते हैं कि ये अमाउंट जो आया है आप उसका एक्सप्लेनेशन दीजिए। तो मेक श्योर कि आप पहले ही जब रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आपका जो एग्जाम्प्ट इनकम है उसको आपके आईटीआर में शो कर दें, उसको इग्नोर ना करें। नेक्स्ट पॉइंट आपको जो ध्यान में रखना है वो ये ध्यान में रखना है कि आपका जो आप जो असेसमेंट टैक्स पे करते हैं या फिर एडवांस टैक्सेस पे करते हैं तो उसमें करेक्ट पैन डालें, करेक्ट हेड सेलेक्ट करें और असेसमेंट ईयर जो है वो भी प्रॉपरली सेलेक्ट करें ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो या फिर बाद में कोई असेसमेंट ना आ जाए कि आपने बेसिकली रॉन्ग पैन डाल दिया है, क्योंकि आपका टैक्स भरना था आपने पैन अलग डाल दिया है, किसी और का टैक्स आपने भर दिया है, तो ऐसा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अभी assessment tax, self assessment tax, advance tax कैसे पे करना है, लाइव मैंने पेमेंट करके दिखाया हुआ है और यहाँ आई बटन पे मैंने लिंक कर दिया है वीडियो, आप जाके देखिए मेरे चैनल पे वो अवेलेबल है। अगर आपको एडवांस टैक्स या फिर सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे करने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो ये हैं कुछ पॉइंट्स जो आपको ध्यान में रखने हैं। आई होप आपको आ, समझ में आ गया होगा क्या पॉइंट्स हैं मेजरली जो आपको चेक करने हैं while filing your ITR. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो ITR filing करते वक्त कोई मिस्टेक ना करें, इन बातों का ध्यान रखें। और आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो thank you for watching and all the best.